आज के वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगी Percy Jackson and The Lightning Thief को, जिसे लिखा है rick Riordan ने। इस बुक में राइटर ने एंशिएंट ग्रीक गॉड्स, जो कि इमॉर्टल हैं, अमर हैं, उन्हें मिला दिया है मॉर्टल्स से, यानी धरती पर रहने वाले इंसानों और जीव जंतुओं से। ये एक मस्ट रीड सीरीज बुक है जो रीडर्स को माइथोलॉजिकल जर्नी पर लेके जाती है और साथ ही ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ रीडर्स को बांधे रखती है। तो शुरू करते हैं इसकी कहानी। कहानी शुरू होती है एक 12 साल के बच्चे Percy Jackson के साथ, जो स्कूल ट्रिप से म्यूजियम देखने आया है। वो यांसी एकेडमी में बोर्डिंग में पढ़ता है, जिसमें ट्रबल किड्स पढ़ते हैं। उसके साथ उसके लैटिन टीचर मिस्टर ब्रूनर और मैथ्स की एल्जेब्रा टीचर मिसेस डॉट्स गई हैं। मिस्टर ब्रूनर तो पर्सी को बहुत मानते हैं, पर मिसेस डॉट्स पर्सी से हमेशा चिढ़ी रहती हैं। मिस्टर ब्रूनर के पैर खराब हैं, इसलिए वो हमेशा व्हील चेयर पर ही चलते हैं। मिस्टर ब्रूनर म्यूजियम में एंशिएंट ग्रीक गॉड्स के बारे में बच्चों को जानकारी देते हैं और एक खास मूर्ति के बारे में पर्सी से पूछते हैं। पर्सी बताता है कि वह मूर्ति देवताओं के पिता क्रोनोस की है, जो अपने बच्चों को खाते दिखाए गए हैं। उनके बारे में भविष्यवाणी हुई थी कि उनकी मृत्यु उनके संतानों के हाथ ही होगी, इसलिए वे उन्हें जिंदा ही निगल जाते हैं। पर उनकी पत्नी अपने छोटे बेटे ज़्यूस को उनसे छुपा लेती हैं और जब ज़्यूस बड़े होते हैं तो वो छल से अपने पिता के पेट से अपने जीवित भाई बहनों को निकाल लेते हैं और अपने पिता को मार के उनके टुकड़े टुकड़े करके पाताल की गहराइयों में डाल देते हैं। सभी बच्चे यह कहानी सुनकर आश्चर्यचकित हो जाते हैं और जब वे वापस बाहर आते हैं और लंच कर रहे होते हैं तब पर्सी की अपने क्लासमेट्स के साथ लड़ाई हो जाती है। तभी मिसेस डॉट्स वहां आ जाती हैं और पर्सी को अंदर म्यूजियम में लेके जाती हैं। वो उसे कहती हैं कि उसने उनको बहुत परेशान कर रखा है, पर अंदर कुछ ऐसा होता है जिसकी पर्सी ने कल्पना भी नहीं की होती। देखते देखते मिसेस डॉट्स गुस्से से पागल हो जाती हैं और उनकी आंखें जलते हुए कोयले की तरह लाल। उनके हाथ पिघल के चमगादड़ की जाल बन जाते हैं और पर्सी पर वो हमला कर देती हैं। तभी मिस्टर ब्रूनर वहां आ जाते हैं और पर्सी की तरफ एक पेन फेंकते हैं, जिसे पकड़ते ही वह दो धारी तलवार बन जाता है और मिसेस डॉट्स उसके आर पार हो जाती हैं और पीछे रह जाती है एक पीली धूल।
वो भी गायब हो जाती है। अगले ही पल पर्सी देखता है कि वह तलवार वापस से पेन बन चुकी है। वह घबराया हुआ भागकर मिस्टर ब्रूनर के पास आता है, पर वो तो पहले की तरह आराम से बैठे अपनी किताब पढ़ रहे हैं। और जब पर्सी उनसे पूछता है कि मिसेस जॉर्ड्स कहाँ चली गई, तो मिस्टर ब्रूनर बताते हैं कि मिस्टर मिसेस डॉट्स नाम की कोई टीचर उनके स्कूल में है ही नहीं और ना ही कभी थी। पर्सी समझ नहीं पा रहा था कि आखिर हो क्या रहा है और सब इसे झूठ क्यों बोल रहे हैं। पर जब ये बात वह अपने दोस्त ग्रोवर से पूछता है तो ग्रोवर अपनी आंखें चुराने लगता है और पर्सी को यकीन हो जाता है कि कुछ तो गड़बड़ है। अगले दिन पर्सी इस स्कूल से भी निकाल दिया जाता है। उसके साथ कई बार ऐसा हो चुका था। जब भी कहीं कुछ गड़बड़ होती तो सारा इल्ज़ाम उस पर आ जाता और उसे स्कूल से निकाल दिया जाता। पर्सी सोचता कि इसका कारण उसका डिस्लेक्सिक होना है, क्योंकि जब वह इंग्लिश के वर्ड्स पढ़ता था तो उसे वो वर्ड्स उल्टे सीधे दिखाई देते और वह पढ़ नहीं पाता। साथ ही जब वह किसी को देखता तो इसे एक साथ बहुत कुछ दिखाई देता, जिसे वह कंसंट्रेट नहीं कर पाता। डॉक्टर्स बताते कि उसे एडीएचडी है, हाइपर एक्टिविटी सिंड्रोम है। पर्सी खुद को एक बेवकूफ़ बच्चा समझता था, पर वह तो बहुत खास था। अगले दिन वह अपनी मॉम के पास वापस जा रहा था तो उसका फ्रेंड ग्रोवर भी उसके साथ जाता है। पर यहाँ भी एक अनहोनी हो जाती है। रास्ते में बस खराब हो जाती है और सभी नीचे उतर आते हैं। तभी पर्सी को वहां बैठी तीन बूढ़ी औरतें दिखाई देती हैं जो मोजे बिन रही थीं। वो मोजे आकार में इतने बड़े होते हैं जैसे किसी राक्षस के हों, और वह तीनों पर्सी को घूर कर देख रही थी। तभी बीच वाली बूढ़ी औरत एक बड़ी सी कैंची उठाती है और उनको बीच से काट देती है। उसकी काटने की आवाज़ इतनी तेज थी कि दूर तक सुनाई देती है। ग्रोवर यह देख के घबरा जाता है, क्योंकि यह एक अपशगुन है और पर्सी ने उन्हें ऊन काटते देख लिया। ग्रोवर घबरा कर कहता है कि वह पर्सी को मरने नहीं देगा, कम से कम इस साल तो नहीं। पर्सी यह सब सुन के बहुत घबरा जाता है और वह न्यूयॉर्क पहुंचने पर ग्रोवर को अकेला छोड़ अपनी मॉम के घर आ जाता है। पर्सी अपनी मॉम और स्टेप फादर गेब के साथ रहता था। उसे अपने पिता के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता था। वे तो उसके पैदा होने के पहले ही समुद्र यात्रा पर गए थे और लौट कर नहीं आए। उसके पिता और उसकी माँ की शादी नहीं हुई थी। उनका रिश्ता एक राज था। फिर उसकी माँ सैली जैक्सन ने बहुत सारी जॉब की और पर्सी को अकेले ही पाला और कुछ सालों के बाद गेब से शादी कर ली। पर गेब अच्छा इंसान नहीं था। वह शराब पीता रहता और जब भी घर पर होता तो अपने दोस्तों के संग ताश खेलता। पर्सी को तो वह बिल्कुल पसंद नहीं करता था। पर्सी अपनी मॉम के साथ हर साल समुद्र किनारे घूमने जाता था और इस साल भी वो गेब की गाड़ी से जाते हैं। पर्सी अपनी मॉम के साथ कुछ सुखद क्षण बिताता है।
पर परेशानी वहां भी उनका साथ नहीं छोड़ती। एक रात बहुत बड़ा तूफान आता है और उनके कमरे के दरवाजे पर जोरदार दस्तक होती है। वहां पर्सी का दोस्त ग्रोवर आया था। वह बहुत घबराया हुआ था और उनसे जल्दी से यहाँ से भागने को कहता है। वो तीनों कार से भागते हैं तो पर्सी देखता है कि ग्रोवर के पैर तो बकरी जैसे हैं और वह बकरी की तरह ही ब्लीड कर रहा था। दरअसल ग्रोवर एक सटायर होता है, यानी आधा हिस्सा बकरी और आधा इंसानों की तरह। तेज तूफान में पर्सी की मॉम गाड़ी एक नए रास्ते पर मोड़ देती हैं और बताती हैं कि पर्सी अब एक कैंप में रहेगा, क्योंकि वहीं उसके साथ सब कुछ सुरक्षित रहेगा। पर्सी कुछ समझ नहीं पाता। इससे पहले ही उनकी गाड़ी एक गड्ढे में गिर जाती है और देखते हैं कि उनके पीछे एक बहुत बड़ा सा राक्षस चला आ रहा है। पर्सी को उसकी मॉम पहाड़ पर एक पाइन ट्री दिखाती हैं और बताती हैं कि उसे जल्दी वहां पहुंचना है, वह पेड़ उसकी रक्षा करेगा। पर रास्ते में ही वह राक्षस पर्सी की मॉम को गले से पकड़कर हवा में टांग देता है और देखते ही देखते वह सुनहरी किरण बनकर गायब हो जाती हैं। पर्सी के गुस्से का ठिकाना नहीं रहता और वह उस पेड़ पर चढ़कर उस राक्षस की सींग उखाड़ देता है और उसकी छाती में सींग घुसाकर उसे मार डालता है। ग्रोवर भी इसमें बहुत घायल हो जाता है और पर्सी बहुत कमजोर, उसे भी कई जगह चोट लग जाती है, पर वह हिम्मत करके पहाड़ी के नीचे कैंप तक पहुंच जाता है। कैंप में सब लोग उसकी बहुत सेवा करते हैं, खासकर एनाबेथ। उसे एक खास ड्रिंक पिलाया जाता है जिससे वह जल्दी स्वस्थ हो जाता है। पर्सी देखता है कि ग्रोवर की तरह ही कैंप में कई सटायर बच्चे हैं जिन्होंने हाफ ब्लड लिखी टी शर्ट पहनी हुई है। हाफ ब्लड, इसका मतलब पर्सी मन में सोचता है, पर उसे उसका उत्तर नहीं मिलता। वहां उसे मिस्टर ब्रूनर मिलते हैं जिन्हें देख के वह बहुत खुश होता है, पर यहाँ सब उन्हें कायरॉन कह के बुलाते थे। कायरॉन एंशियंट टीचर होते हैं जो तीन हजार साल पहले हरक्यूलिस को ट्रेन करते थे। तो क्या ये कायरॉन वही कायरॉन है? ऐसे कई सवाल पर्सी के मन में उठते हैं। वहां उसे मिस्टर डी नाम के कैंप डायरेक्टर से मिलवाया जाता है जो मैजिक से ग्लास और कोक ले आते थे। पर्सी को मालूम पड़ता है कि ये गॉड डायनोसियस है, यानी गॉड ऑफ वाइन। एक बार ये गॉड वुड निम्फ से प्यार के चक्कर में पड़ गए। वुड निम्फ जंगल में रहने वाली परियां होती हैं और उसकी सजा के तौर पर इन्हें धरती पर रहना पड़ता है। जब वो चलते तो अंगूर और स्ट्रॉबेरीज फलों से लद जाते और फलों से पेड़ भर जाते थे।
धीरे धीरे करके पर्सी को इस कैंप के कई राज मालूम पड़ते हैं, जैसे कि ये हाफ़ ब्लड बच्चे कौन हैं। ये वो बच्चे हैं जिनके माता पिता में से कोई एक भगवान होता है। ग्रीक गॉड्स जब धरती पर घूमने आते थे तो उन्हें भी इंसानों से प्रेम हो जाता था और उनकी संतानों में भगवान की शक्ति आ जाती थी। पर ये बच्चे अमर नहीं होते थे, इसलिए इनका पालन धरती पर ही होता। और इनमें से जो सुगंध निकलती थी वह अक्सर पाताल लोक के राक्षसों को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेती और इनमें से ज़्यादातर बच्चे मारे जाते। यह कैंप ऐसे ही बच्चों के लिए बना है क्योंकि यह मंत्रों से सुरक्षित है और यहाँ कोई भी राक्षस नहीं आ सकता। पर पर्सी की सबसे बड़ी मुश्किल यह थी कि वह उसे यह नहीं जानता था कि उसके पिता कौन है, वह किस भगवान की संतान है। एक बार युद्ध के देवता यानी गॉड ऑफ वॉर एरिस के बच्चे पर्सी को तंग करने की कोशिश करते हैं। वो उसे पकड़कर बाथरूम में ले जाते हैं, पर पर्सी के देखने भर से ही पानी के सारे पाइप्स फट जाते हैं और ये बच्चे पर्सी की शक्तियां देखकर हैरान हो जाते हैं। पर वो हार नहीं मानते। वो एक मौके की तलाश में थे जब वो पर्सी से बदला ले पाएं और उन्हें यह मौका जल्द मिल भी जाता है जब एक बार कैप्चर द फ्लैग नाम की प्रतियोगिता होती है जो कि वहाँ के जंगलों में थी, और यहाँ एरिस के बच्चे पर्सी को घेर लेते हैं और उसे अपने इलेक्ट्रिक भाले से चोट पहुंचाते हैं और पर्सी वहीं पर पानी में गिर जाता है। पर जैसे ही पर्सी पानी में गिरता है उसके बदन में गजब की ताकत आ जाती है और वह सबको हरा देता है। उसके शरीर पर लगी चोटें भी पानी के छूते ही ठीक हो जाती हैं। तभी वहां सारे लोग आ जाते हैं और एनाबेथ पर्सी से बताती है कि वह अपने सर के ऊपर देखे। जब पर्सी अपना चेहरा ऊपर की ओर उठाता है तो देखता है कि एक हरे रंग का त्रिशूल उसके सर पर घूम रहा है और फिर वह त्रिशूल गायब हो जाता है। तभी कायरॉन यानी कि मिस्टर ब्रूनर बताते हैं कि यह महान पोसाइडन यानी समुद्र के देवता गॉड ऑफ सी का पुत्र है और सभी घुटने टेक कर पर्सी के सामने अपना सर झुकाते हैं। मिस्टर ब्रूनर या कायरॉन भी कोई इंसान नहीं है, बल्कि वो तो एक सेंटोर है जो कि आधा इंसान और कमर के नीचे से घोड़ा होता है। वह दुनिया को दिखाने के लिए व्हील चेयर पर बैठते थे। इस कैंप में तो वो सेंटोर बनकर ही घूमते। वो पर्सी को बताते हैं कि तीन हजार सालों से वो एक शिक्षक का काम कर रहे हैं और वो भी अमर हैं। एनाबेथ गॉडेस एथेना की बेटी है। गॉडेस एथेना जो कि बुद्धि की देवी हैं और एनाबेथ के पिता एक प्रोफेसर हैं। उसकी माँ गॉडेस एथेना ने उसके ट्वेल्थ बर्थडे पर उसे एक मैजिकल कैप दी थी जो पहनकर वह गायब हो सकती थी।
एनाबेथ कई सालों से कैंप में ही रहती है। वह बताती है कि वह एक बार ओलंपस भी गई थी, यानी सिटी ऑफ गॉड, पर तब वहाँ कुछ ठीक नहीं था और ऐसा लग रहा था जैसे वहाँ से कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ चोरी हो गई है। सारे भगवान आपस में लड़ रहे थे और बहस कर रहे थे। ग्रीक में तीन भगवानों को बिग थ्री कहा गया है, जिनमें से एक है ज़्यूस, दूसरे पोसाइडन और तीसरे हेडीज। ये तीनों क्रोनोस के बच्चे हैं। ज़्यूस जहां आकाश के देवता हैं तो पोसाइडन समुद्र के और हेडीज पाताल लोक के। इन तीनों भाइयों ने कसम खाई थी कि वे कभी भी इंसानों से प्यार नहीं करेंगे और ना ही उनकी कोई हाफ ब्लड संतान होगी। पर ज़्यूस ने सत्रह साल पहले यह कसम तोड़ दी और उनकी थालिया नाम की एक बेटी हुई। लेकिन जैसे जैसे वह बेटी बड़ी हुई उसमें शक्तियां उजागर होने लगीं और जल्द ही पाताल लोक से शैतान उसे मारने आने लगे। हेडीज ज़्यूस से कसम तोड़ने पर बहुत गुस्सा था, क्योंकि इन तीनों ने सिस्टिक नाम की एक रिवर की कसम खाई थी जो बहुत ही पवित्र नदी होती है। थालिया को इस रिवर का श्राप लग जाता है और वह इसी पहाड़ पर मारी जाती है। थालिया के साथ ही एनाबेथ, ल्यूक और ग्रोवर भी थे, परंतु थालिया अपने दोस्तों को बचाने के लिए अपनी जान दे देती है। ज़्यूस ने अपनी बेटी को एक पाइन ट्री में तब्दील कर दिया था जो उस पहाड़ पर खड़ा था और सबकी रक्षा करता था। ल्यूक पर्सी का भी अच्छा दोस्त बन गया था और वो गॉड हर्मीज का बेटा था। हर्मीज ट्रैवलर्स और चोरों के भगवान होते हैं। ल्यूक ने पर्सी को तलवारबाजी सिखाई और उसका हमेशा साथ दिया। एनाबेथ पर्सी को एंशिएंट ग्रीक पढ़ना सिखाती थी, जो पर्सी बहुत जल्दी सीख गया। उसकी आंखें सिर्फ इंग्लिश पढ़ने के लिए डिसलेक्सिक थीं, ग्रीक तो वह आसानी से पढ़ लेता। एक दिन मिस्टर डी और कायरॉन ने पर्सी को बुलाया। बात बहुत गहरी और ज़रूरी थी। जैसा कि एनाबेथ ने पर्सी को बताया था कि जब वो ओलंपस गई थी तो वहां से कुछ चोरी हो गया था। बात उसी बारे में थी। बात थी लाइटनिंग बोल्ट की चोरी होने की, जैसा कि इस बुक का नाम है। लाइटनिंग बोल्ट ज़्यूस का हथियार था और वह एटम बॉम्ब और न्यूक्लियर बॉम्ब से भी अधिक ताकतवर। वह लगभग एक मीटर लंबा, दोनों तरफ से नुकीला सिलिंड्रिकल हथियार था और ज़्यूस पर्सी के पिता पोसाइडन पर चोरी करवाने का इल्जाम लगा रहे थे। क्योंकि एक भगवान दूसरे भगवान का हथियार चोरी नहीं कर सकता, तो सारा शक पर्सी पर आता है कि उसी ने बोल्ट चुराया है। पर पर्सी को तो यह भी नहीं मालूम था कि ओलंपस आखिर है कहाँ और वहां जाते कैसे हैं। एनाबेथ ने उसे बताया था कि ओलंपस यहीं न्यूयॉर्क में है, क्योंकि न्यूयॉर्क दुनिया के सबसे शक्तिशाली राष्ट्रों का एक शहर है। वहाँ एम्पायर स्टेट बिल्डिंग में 600 फ्लोर पर ओलंपस का शहर है।
पर पर्सी को तो पता था कि एम्पायर स्टेट बिल्डिंग में सिर्फ 110 फ्लोर है, फिर छह सौवें फ्लोर पर कैसे जा सकते हैं। कैरॉन उसे बताते हैं कि अगर 10 दिनों के अंदर वह तलवार ज़्यूस को वापस नहीं मिली तो वर्ल्ड वॉर थ्री शुरू हो जाएगी और दुनिया खत्म हो जाएगी। पर बोल्ट है कहाँ, ये जानने के लिए पर्सी ओरेकल के पास जाता है। ओरेकल कैंप के सबसे ऊपर फ्लोर पे था। वह मरी हुई औरत की आत्मा थी जो भविष्यवाणियां करती थी। पर्सी वहां जाता है तो ओरेकल उसके बारे में चार भविष्यवाणियां करती है। पहली, तुम पश्चिम में जाओ और उस भगवान का सामना करो जिसने धोखा दिया है। दूसरी, तुम चुराई हुई चीज ढूंढ लोगे और उसे वापस भी कर दोगे। तीसरी, तुम जिसे सबसे अच्छा दोस्त समझते हो वह तुम्हें धोखा देगा। और चौथी, तुम जिस चीज को पाने में असफल होगे जो तुम्हारे लिए सबसे महत्वपूर्ण है। पर्सी को यह बात कौन जाती है कि शायद उसकी माँ भी इस खोज में उसे मिल जाए, क्योंकि हर रात वह एक सपना देखता था कि कोई गहरी खाई से उसे पुकार रहा है और बदले में उसकी माँ को देने का वादा कर रहा है। पर उसे यह सब बहुत डरावना लगता। आखिरकार पर्सी, एनाबेथ और ग्रोवर उस बोल्ट की खोज में निकल जाते हैं। पर अगर वह बोल्ट सच में पाताल लोक में है तो हेडीज के पास से वापस आना बहुत मुश्किल है। कायरॉन उन्हें पैसा, ड्रिंक और कुछ सोने के पुराने ग्रीक सिक्के देते हैं और ल्यूक पर्सी को उड़ने वाला जूता देता है। पर क्योंकि पर्सी को हवा में खतरा होता है, क्योंकि वह ज़्यूस का क्षेत्र था, तो वह वो जूते ग्रोवर को पहना देता है। अब वह तीनों सफ़र पर निकल जाते हैं, पर इनका सफ़र बहुत कठिनाइयों से भरा था। हर कदम पर खतरा और अंडरवर्ल्ड के दानव इनको मारने के लिए हमेशा तैयार रहते थे। इनका सारा पैसा और बैग भी उस बस में जल जाता है जिसमें वो तीनों सफ़र कर रहे थे। उसमें अचानक मिसेस डॉट्स आ जाती हैं और उन्हें धमकाकर किसी चीज़ के बारे में पूछती हैं, पर वे तीनों बड़ी मुश्किलों से उन्हें हराकर जंगलों में भागते हैं। वे सोच रहे थे कि अगर बोल्ट सच में हेडीज के पास है तो फिर ये मॉन्स्टर्स आखिर क्या ढूंढने के लिए उनके पास आ रहे हैं। यह बात अभी भी राज थी कि आखिर वो चीज़ क्या है और लाइटनिंग बोल्ट आखिर किसने चुराया है। वे जंगलों में भूखे पेट आगे बढ़ रहे थे। उन्हें लॉस एंजलिस पहुंचना था क्योंकि नरक के दरवाजे वहीं से खुलते थे। वह प्लेन से नदी पार नहीं कर सकते थे क्योंकि ज़्यूस आकाश के देवता हैं और पोसाइडन से उनकी लड़ाई चल रही है। अगर पर्सी हवा में जाता है तो उसका मरना निश्चित था।
जंगलों से जाते वक्त उन्हें खाने की बड़ी अच्छी खुशबू आती है तो वो वहीं रुक जाते हैं। वो आंटी एम की जगह थी जहाँ पर स्टैचूज लगे थे और इतनी बढ़िया खुशबू आ रही थी कि उनसे रहा नहीं गया। वो स्टैचूज इतनी बारीकी से बनाए गए थे कि लगता था कि असली इंसानों के हैं, पर उन सब के चेहरे पे हवाइयाँ उड़ रही थी जैसे कोई डरावनी चीज़ देख ली हो। तभी एक बूढ़ी औरत बाहर आती है जिसने अपना चेहरा और बाल ढक रखे थे। वह बहुत प्यार से तीनों बच्चों को अंदर लेके जाती है जहाँ से खाने की खुशबू आ रही थी। वो उन्हें चीज़ बर्गर्स, फ्रेंच फ्राइज और कोक देती है और साथ ही अपनी दुख भरी कहानी सुनाती है कि कैसे उसकी बहनों ने उसे छोड़कर उसे धोखा दिया और अब वह अकेले ही इन स्टैचूज के साथ रहकर अपना जीवन काट रही है। पर्सी बहुत दुखी हो जाता है, पर ग्रोवर को यहाँ कुछ अजीब लग रहा था क्योंकि वहाँ रखी एक मूर्ति उसे अपने अंकल फर्डिनेंड जैसी लग रही थी जो अचानक गायब हो गए थे। कहीं आंटी एम मेड्यूसा तो नहीं, एनामेथ बोली। वो उन तीनों को बैठाकर फोटो खींचना चाहती थी। मेड्यूसा एक ऐसी श्रापित मॉन्स्टर थी जो अगर किसी की आंखों में देख ले तो वह पत्थर का बन जाता था और उसके सर पर सैकड़ों सांप थे। ये तीनों सतर्क हो जाते हैं और पर्सी अपनी तलवार जो कि पेन बन जाती थी और जाते वक्त कायरॉन ने उसे दी थी। ये तलवार पोसाइडन की थी जो उन्होंने पर्सी को दी थी। उससे मेडूसा का सर काट देता है और उसे देवलोक यानी ओलंपस शहर में कोरियर कर देता है। वो रात तीनों जंगल में ही काटते हैं। ग्रोवर पर्सी को बताता है कि वह वन्य देवता गॉड पैन को ढूंढना चाहता है और अगर उसे सर्चर लाइसेंस मिल जाएगा तो वह अवश्य उन्हें ढूंढ लेगा। गॉड पैन 2000 साल पहले अचानक कहीं गायब हो गए थे। उसके बाद से वन्य जीवों की रक्षा करने वाला कोई नहीं है। एनाबेथ बताती है कि किस प्रकार उसके पिता और उसकी स्टेप मॉम उसे खतरा मानते थे और इसलिए वह कैंप में आ गई, पर उसे अपने पिता की बहुत याद आती है। वह बताती है कि कई बड़े बड़े वैज्ञानिक और नेता भी हाफ ब्लड हैं, पर वह उनका नाम नहीं ले सकती। बहुत सी परेशानियों का सामना करते हुए ये तीनों डेनवर शहर पहुंचते हैं, जहां इन्हें गॉड ऑफ वॉर एरीज मिलते हैं। वह उन्हें एक बैकपैक देते हैं जिसमें खाने का सामान, कपड़े और पैसे थे। साथ ही एक जानवरों की ट्रक में बैठाकर उन्हें वह रवाना कर देते हैं। जानवरों के उस ट्रक में जानवरों की बहुत बुरी हालत थी, इसलिए जब ट्रक रुकता है तो लास वेगास शहर में ये तीनों जानवरों के पिंजरों को खोलकर उन्हें आज़ाद कर देते हैं और खुद भी भाग जाते हैं।
अभी भी उनके पास छह दिन बाकी थे लाइटनिंग बोल्ट वापस लाने के लिए। लास वेगास में वो एक कैसीनो में जाते हैं जिसका नाम लोटस कैसीनो होता है। वहाँ उनके लिए पहले से ही एक कमरा बुक था। खाने के लिए तरह तरह के सामान, गेम्स और फाइव स्टार होटल की सारी सुविधाएं। पर्सी पहली बार इतनी सुंदर जगह आया होता है, पर थोड़ी देर बाद ही वहाँ उसे कुछ गड़बड़ लगने लगती है, क्योंकि कुछ बच्चे जो गेम्स खेलने में मस्त थे उनका ड्रेसिंग सेंस 1970s और 80s के बच्चों जैसा था। जब पर्सी उनसे पूछता है कि कौन सा साल चल रहा है, तो बहुत सोचने के बाद एक बच्चा कहता है कि 1977। पर ना तो उसे यह बात मालूम थी, ना ही उसकी उम्र बढ़ी थी। यह एक ट्रैप था पर्सी, एनाबेथ और ग्रोवर के लिए, जिससे वो अपनी क्वेस्ट पे आगे ना जा सके और वर्ल्ड वॉर थ्री शुरू हो जाए। बड़ी मुश्किलों के बाद वो उस कैसीनो से बाहर निकलते हैं। पर्सी और एनाबेथ और ग्रोवर वहाँ से सेंटा मोनिका पहुँचते हैं। पर्सी वहाँ समुद्र के अंदर चला जाता है। अब क्योंकि sir Percy god of sea का बच्चा है, इसीलिए वो आसानी से पानी के अंदर भी सांस ले सकता था। वहाँ उसे समुद्र की स्पिरिट मिलती है, जो उसे तीन मोती देती है, जो ज़रूरत पड़ने पर उन तीनों के काम आएंगे। फिर वो बस लेकर लॉस एंजलिस पहुंच जाते हैं। पर नरक के दरवाजे का एड्रेस ढूंढना आसान काम नहीं था। वहां उनकी मुलाकात एक और मॉन्स्टर से होती है, जहां से उन्हें नरक का पता चलता है। वे नरक में जाते हैं, जहां हजारों लाखों लोग थे। स्टिंग्स नदी पार करके वे नरक के द्वार पर पहुंचते हैं, जहां पर दो लाइन में लोग जा रहे थे। एक में अच्छे कर्म करने वाले, दूसरे में बुरे कर्म। जहां एक तरफ नरक की जलती हुई आग थी, जिसमें करोड़ों लोग भरे पड़े थे और उन पर तरह तरह की यातनाएं की जा रही थीं, वहीं दूसरी तरफ अच्छे कर्म करने वाले लोग शांति से रह रहे थे, पर उनकी संख्या बहुत कम थी। तभी अचानक ग्रोवर के जूते जो ल्यूक ने दिए थे वो उड़ने लगते हैं, जैसे उन पर किसी ने जादू कर दिया हो। ग्रोवर चाह कर भी खुद को रोक नहीं पा रहा था। एनाबेथ और पर्सी उसे रोकना बहुत चाहते हैं, पर ग्रोवर उड़ते उड़ते गहरी खाई की तरफ जाने लगता है। यह बिल्कुल वैसी ही खाई थी जो पर्सी अपने सपने में देखता था, पर क्योंकि ग्रोवर के पैर बकरी के पैरों की तरह थे, इसलिए वो जूते उसको हमेशा से ही ढीले थे। उड़ते उड़ते वो जूते अचानक उसके पैरों से निकल जाते हैं और ग्रोवर उस खाई में गिरते गिरते बच जाता है। वे तीनों बहुत डर जाते हैं।
फिर वे ऊपर चढ़ के अंडरवर्ल्ड गॉड हेडीज के पास जाते हैं। अचानक पर्सी को अपना बैकपैक बहुत भारी लगने लगता है। वे हेडीज के दरबार में पहुंचते हैं। हेडीज तीन मीटर लंबा, गोरा, काले बालों वाला भगवान था। वह पर्सी से अपना हेलमेट मांगता है, पर पर्सी एनाबेथ और ग्रोवर तो इस बारे में कुछ जानते ही नहीं थे। इस पर हेडीज उन पर इल्जाम लगाता है कि पर्सी ने लाइटनिंग बोल्ट के साथ साथ उसका हेलमेट भी चुरा लिया है, जिसमें बहुत सारी काली शक्तियां हैं। हेडीज पर्सी की मॉम को भी जिंदा दिखाता है और कहता है कि यदि उसे उसका हेलमेट वापस कर दिया जाए तो वह पर्सी की मॉम को उन्हें सौंप देगा। पर पर्सी को तो इस बारे में कुछ नहीं पता। इस पर हेडीज बताता है कि पर्सी के बैग में ही वह लाइटनिंग बोल्ट है। पर पर्सी को तो मालूम था कि वह लाइटनिंग बोल्ट हेडीज के पास है और हेडीज ने उसे किसी से चोरी करवाया था, जिससे कि ज़्यूस और पोसाइडन में युद्ध हो सके। पर्सी जब अपना बैग खोलता है तो देखता है कि लाइटनिंग बोल्ट उसके अंदर चमक रहा है। वह आश्चर्य में पड़ जाता है। फिर उसे याद आता है कि ये बैग तो एरीज ने उसे दिया था और उसने उसके साथ छल किया है। उसे ओरेकल की भविष्यवाणी याद आती है कि कोई भगवान पश्चिम में तुमसे छल करेगा। पर्सी गुस्से से भर जाता है। वह अपनी माँ को भी जिंदा चाहता था, इसलिए वह हेडीज से कहता है कि वह उसे हेलमेट जरूर वापस करेगा। पर हेडीज उन्हें मरवाने के लिए अपने सैनिक को कह भेज देता है और हेडीज इतनी तेज गरजता है कि सारी पृथ्वी हिल जाती है और भूकंप आ जाता है। पर्सी को सी स्पिरिट द्वारा दिए गए वो तीन मोती याद आते हैं, जिससे वह यहाँ से निकल सकते थे। पर वह अपनी माँ को भी साथ ले जाना चाहता था, लेकिन अपने दोस्तों को भी पीछे नहीं छोड़ सकता था। फिर पर्सी एक बिल्कुल सही फैसला लेता है। वो अपनी माँ को वहीं छोड़कर अब तीनों अपने पैरों के नीचे मोती दबाते हैं और वो ऊपर धरती पर आ जाते हैं। जब वो ऊपर आते हैं तो देखते हैं चारों तरफ भूकंप के कारण आग लगी हुई है, लोग इधर उधर भाग रहे हैं। तभी उन्हें वहां एरीज गॉड ऑफ वॉर दिखते हैं। पर्सी उन पर बहुत गुस्सा करता है और उन्हें लड़ने के लिए ललकारता है। पर्सी एरीज की शक्ति के आगे कुछ भी नहीं था, पर अपनी सूझबूझ से वह उन पर कई वार करता है। एरीज उन्हें बताता है कि किसी ने सपने में आकर उसे चोरी किया हुआ बोल्ट और हेलमेट रखने की सलाह दी थी, जिससे युद्ध हो, और क्योंकि एरीज गॉड ऑफ वॉर है इसलिए उसे युद्ध बहुत पसंद है। अंत में एरीज पर्सी को मारने वाला होता है, पर कोई शक्ति आकर उसे रोक लेती है और वह अदृश्य हो जाता है और पीछे रह जाता है वह हेलमेट जो कि हेडीज का था।
वहीं पर मिसेस डॉट्स अपनी सेना लेकर पर्सी को मारने आई थी। पर यह दृश्य देख के वह समझ जाती हैं कि यह हेलमेट पर्सी ने नहीं, बल्कि किसी और ने चोरी किया था और वह हेलमेट लेकर चली जाती हैं। पर जाते जाते पर्सी की बहादुरी की तारीफ़ करती हैं। पर अभी तक यह बात राज ही रहती है कि बोल्ट और हेलमेट आखिर किसने चुराए थे। आज आखिरी दिन है जब पर्सी को ज्यूस को या बोल्ट लौटाना है। पर्सी फैसला करता है कि वह प्लेन से वापस न्यूयॉर्क जाएगा, पर उसमें उसकी जान को खतरा है, पर उसका डर अब निकल चुका है। वह न्यूयॉर्क की एम्पायर स्टेट बिल्डिंग जाता है और एक खास चाबी लगाकर सिक्स हंड्रेड फ्लोर पर पहुंचता है। उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता। वह ओलंपिक शहर में होता है, जो सपनों से भी सुंदर था जैसा कि उसने सुना था। फिर वह एक बहुत बड़े से हॉल में पहुंचता है, जहां बारह गॉड्स के लिए बारह सिंहासन थे, पर वहां सिर्फ ज्यूस और पोसाइडन ही बैठे थे। वह ज्यूस को उनका बोल्ट वापस करता है और पहली बार अपने पिता पोसाइडन को देखता है, पर वह उनकी आंखों में अपने लिए प्यार नहीं देख पाता। पोसाइडन बताते हैं कि हेडीज ने उसकी मॉम को वापस इस दुनिया में जिंदा भेज दिया है और पर्सी के लिए एक सरप्राइज उसके मॉम के अपार्टमेंट में रखा है। पर्सी अपने पिता को अलविदा कहता है और अपनी मॉम से मिलने जाता है, पर वहाँ गेब्स भी होता है जो पर्सी को देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं होता। पर्सी देखता है कि गेब्स उसकी मॉम पर हाथ भी उठाता था। सैली से गेब्स की शादी सिर्फ पर्सी को बचाने के लिए की थी, क्योंकि गेब की निगेटिविटी इतनी अधिक थी कि वह पर्सी की सुगंध उसमें छुप जाती थी और वह मॉन्स्टर से बच जाता था। पर अब जबकि पर्सी डरपोक नहीं बल्कि निडर डेमी गॉड था, तो वह अपनी मॉम को सही फैसला करने के लिए कहता है। और उसके बेड पर एक पार्सल रखा हुआ था जो पोसाइडन ने भेजा था। उसमें मेडूसा का कटा हुआ सर था। अगर उसे कोई देख लेगा तो वह पत्थर का हो जाएगा। पर्सी यह फैसला अपनी मॉम पर छोड़ देता है कि वह गेब के साथ क्या करना चाहती हैं और वहां से वापस कैंप लौट आता है। यह राज अभी तक नहीं खुला था कि आखिर चोरी की किसने थी। कैंप में सब पर्सी की तारीफ करते हैं और जश्न मनाते हैं। पर्सी सोचता है कि ओरेकल की सारी भविष्यवाणियां तो सच हो गईं, सिवाय उसके कि आखिर उसका कौन सा ऐसा दोस्त है जो उसे धोखा देगा। एक दिन पर्सी जंगलों की तरफ जाता है जहां उसे ल्यूक मिलता है। वह गॉड हर्मिस का पुत्र था और पर्सी का अच्छा दोस्त। आज वह बहुत गुस्से में था और बताने लगता है कि एक बार उसे भी पर्सी की तरह एक क्वेस्ट पे भेजा गया था, पर इतना ताकतवर होने के बावजूद उसे एक गार्डन से गोल्डन एप्पल चुराकर ओलंपस में वापस लाने को कहा जाता है।
इतना छोटा काम वह करना नहीं चाहता था, वह तो बड़े काम करने के लिए पैदा हुआ था। वह एप्पल नहीं चुराता और वहाँ उस गार्डन में एक ड्रैगन होता है जो उसका चेहरे को काट देता है और कटे का निशान रह जाता है। जब वह वापस आता है तो सब उसका बहुत मजाक उड़ाते हैं और उस पर हंसते हैं। तभी ल्यूक अचानक एक चुटकी बजाता है और पर्सी के पैर के पास एक काला विष भरा बिच्छू आ जाता है। पर्सी ल्यूक की बातें ध्यान से सुनने लगता है और बिच्छू धीरे धीरे पर्सी के पैरों पे चढ़ रहा था। ल्यूक बताता है कि उसी ने लाइटनिंग बोल्ट और हेडीज का हेलमेट चुराया था जब वह ओलंपस में गया था, और भगवान इतने बेपरवाह थे कि उन्हें पता भी नहीं चलता कि कब चोरी हो जाती है। वह पर्सी को बताता है कि सबने मिलकर पर्सी को बेवकूफ़ बनाया है और उसका इस्तेमाल किया है। इन सबसे तो कहीं बेहतर क्रोनोस है जो पाताल की गहरी खाइयों में रहता है, और वह भी उन्हीं के पास जाएगा और वह उड़ने वाले जूते उसने जादू करके पर्सी को दिए थे जिससे वह खाई में गिर के क्रोनोस के पास पहुंच जाए। पर ग्रोवर ने सब कुछ बर्बाद कर दिया। क्रोनोस ने सपने में आकर ल्यूक के दिमाग को काबू कर लिया था और अब ल्यूक क्रोनोस का साथ देने को तैयार था। उसी के कहने से ल्यूक ने वह तलवार और हेलमेट एरीज को दिए थे। क्रोनोस ने सपने में आकर एरीज को दिमाग पर भी काबू कर लिया था। देखते देखते ल्यूक काली परछाई बनकर गायब हो जाता है और वह बिच्छू पर्सी पर झपटता है, पर पर्सी अपनी तलवार से उसे मार देता है। पर बिच्छू का एक डंक पर्सी को लग जाता है जिससे उसके पूरे शरीर में तेजी से जहर फैलने लगता है। वह कैंप की तरफ तेजी से दौड़ता है और मदद के लिए चिल्लाता है। जब उसे होश आता है तो उसके हाथों पर पट्टी बंधी थी और सभी उसके पास थे। उसके पास उसकी मॉम की चिट्ठी आई थी जिसमें उन्होंने बताया था कि उन्होंने मेडूसा के सर से गेब को पत्थर का बना दिया और उसके स्टैचू को महंगे दामों पर बेच भी दिया, जिससे उन्होंने एक नया अपार्टमेंट खरीद लिया है और साथ ही आगे पढ़ाई करने की सोची है। एनाबेथ अपने प्रोफेसर पापा के साथ चली जाती है और ग्रोवर को सर्चर लाइसेंस मिल जाता है। वह पैन यानी गॉड ऑफ वाइल्ड को ढूंढने चला जाता है। अब पर्सी भी अपने केबिन में जाता है और वापस अपनी मॉम के पास जाने की तैयारी करने लगता है। और यहीं पर इस बुक की पहली सीरीज की किताब खत्म हो जाती है। ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तब तक सुनते रहें suno kahanii. Bye for now.